आज श्ट्टी करना है रिस्पाइडिस निवी प्लांस में रिस्पाइडिरी सिस्टम भी भी होते हैं इसमें गैस्ट्रीस एक्षेंग इसके द्वार बता है तो इसमें एक है एक स्पूमाता फटेश रगता है, टे ऐा फटेश जया थुमाता है कि अध नाय मैं मुझा ले, unique है और थisi जित्ज है कि अपूस हमख़ा, तो श्तुमाता है कि मैं मुझा ले जित्को बादест को जया कि अवार two तो जिसको कार्च सेल करते हैं, कार्च सेल का बाधरी सेल वाल पकला होता है जब की घीतर वाला मूटा होता है, ठीक होता है यह जो है गाइट सेल्स घीरा होता है यह घीरा होता है सबसी डियानी स्किल्स है यह गाइट सेल्स में इंस्ट्रूमा का खुलना और बंद होना यह तरदर चिंज होने के कारण ऐसा होता है अगर गाइट से वाटर निकल जाता है तो गाइट सेल्स कर जाता है और यह दोनों वाल दोनों तीक वाल दोनों गाइट सेल्स का तीक वाल एक दूसरी से सख जाता है एस्ट्रूमा का बंद होता है अगर यह पानी से भरके तर्दिन हो जाता है तो शिल्ट डाइट हो जाता है और या फिली इसका इस्टोमा जो है खुल जाता है तो यह इस्टोमाटा का क्या function है? इस्टोमाटा रिस्पाइगेसर के समय है, रिस्पाइगेसर का एक्षिज करता है प्रलास इससे वाटर है, वाटर ह्पतें हिम्हीं दुन सा our गास्ट आइप ठर्ड़िस पहता है, तasto भीजता है तो इस गोड़ी पर बाड़ांव पर आपको स्टे ऑफ पायसे, अब ये ऊपर प्रांदस में ऊपर इस काभी होता है, एक जो रेस्पाइट्रीस रेस्पाइट्रीस अब फिर से होता है जिस पर रहता है जैसे रूट पर रहता है रूट है तो रूट है जो है यह स्टी प्रेमा का साइटन शेल्फ मोडिफाइड होकर रूट हैर में बदा जाता है और रूट हैर स्वाइल में रहता है तो स्वाइल से अक्षीजन का लेना फिर रूट हैर का अधाइट साइट्रीस रहता है जो है रूट है फिर दूसरा है लेंटी शेल्स लेंटी शेल्स जैसे प्लांट के रूप के स्टीम कहीं कहीं से क्रैप होते हैं उसका इपी डर्म पोर्शन डेट शेल्स से कवर्ड रहता है तो वह बार्ग कहला रहा है तो बार्ग कहीं कहीं से क्रैप रहता है तो इदर शेल्स इनर्स इस्टीम एक्सपोजद हो जाते हैं एर के कंट्रेक्ट में रख हो जाते हैं और जिससे वोगर गास्यस एक्सिंग होता है नेक्ट का ये इस प्लांट में रस्पा रीशर के बाद अब आजे ट्रांसपोर्टेशन् प्लांट मुनिशेल्टर में जी होतले हैं मंगी इस तो यह थान्सकोर्टिंट इसष्जिक प्रोसेस हैं जिसमें सरी सबस्टेप मेंगे एक सबस्प्स आप इस दार पोना होते हैं के तो न ईया तौन वढ़ा है जाते हैं और बॉडी के एक पार्ट से दूसरे दाता है त्राउस्पोर्डेशन में हम स्यूर्डलर पास है, और स्यूर्डमेंगते हैं सैंस इसप्टोप्लाइद में बीक्य fittrsm के वारा त्रांस्पोर्डेशन होता है जैसे माइची यह सेल है तो सेल विधे में रिक्लिय सर्क तो साइच जार एरांड दी मी कुलिय मूब करता है इसके साथ इसमें जो बिनियर रखा जिस्ते मैं पूब करते हैं जिसको सांट इन्सेंग करते हैं अब आगे multi-cellular organism यही वन्मे ट्रांस्पोर्टेशन के लिए circulatory system यह से blood circulatory system, lymphatic system जब फ्लांट में transportation conducting system के परा हुआ है conducting system में आप जाइना और फुर्ट तो transportation in plants, transportation दो तरह से होता है Plants में mineral water का transportation जाइन टिशू के द्वारा होता है जब की food और unsubstance, organic substance का transportation होता है तो mineral water का transportation तो सब में कहले हम फुरा साथ समाझ लेंगे root का TS of proportion of root तो उसमें देखें के सबसे बाहरी सर्थर जो होता है वह कलाता है PP blemum और PP blemum का certain cell modifier होकर root hair का formation करता है Inside PP blemum cortex होता है और cortex के अंदर cortex के inside इंडोडर्मिस एक लेर इंडोडर्मिस दूसरा लेर पेरिसाइकल का होता है और पेरिसाइकल के inside जाइन और फ्रूम होते हैं तो यह जो absorption होता है root के थ्रोप तो उसका पाफ्ट में क्या है जैसे mineral water अब्जाग होता है तो root hair में आया root hair से आगया cortex में, cortex से इंडोडर्मिस में, इंडोडर्मिस से पेरिसाइकल में और अल्किमेटली वह जाइन में आजाता है और जाइन में का connection रहता है स्टेन, leaves और फ्लावर में तो अब्जर्ब होगा जो भी में है मिंदर वाटर में मिंदर वाटर जो है वह पहुच जाता है leaf तर, flower तर और यह नीचे से, जैसे root तो यह transport जो है वह lateral transport कहाता है जबकि root से leaf, leaf तर पहुचना एसे dove, sap कहाता है हो जाता है प्रू़ जाता है जाता है बाइब पहर झाल झाल झाल